इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से लिग गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी. जिससे भोजन के बाद रक्ट शरकरा के स्तर में व्रिधी कम हो जाती है. यह मूत्र के माध्यम से आपके शरीर से अतिरेक्ट ग्लूकोज को बाहर निकालने में भी मदद करता है. रक्ट शरकरा के स्तर को कम करना मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है. यदि आपको टाइब दो डाइबिटीज है और आपको पहले से ही काडियोवेस्कुलर बीमारी है तो एजमेट वीजी एक टैबलेट एसर हृदे रोग से मरने के जोखिम को कम करेगा. उचित आहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य जीवन जीने में मदद मिलेगी. आपको इसका उपयोग तब तक करते रहना चाहिए जब तक यह निर्धारत किया गया है क्योंकि यह आपके भविश्य के स्वास्थी की रक्षा कर रहा है. इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें. इसे पूरा निगल लें. इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नहीं. एसमेट वीजी एक टैबलेट एसर को खाली पेट लेना है. एसमेट वीजी एक टैबलेट एसर तीन एंटिडाइबिटिक दवाओं का मिश्रण है. ग्लिमिपाइराइड, मेटफॉमिन और वोगलिब जब एकल या दोहरी चिकित सा प्रभावी नहीं होती है तो वे रक्ट शर्करा के बहतर नियंतरन प्रदान करने के लिए विभिन तंतरों द्वारा काम करते हैं. ग्लिमिपाइराइड एक सल्फिनीली उरिया है जो रक्ट शर्करा को कम करने के लिए अग्ण्याशि द्वा से एक अल्फा ग्लूकोसिदेस अवरोधक है जो जटल शरकरा को ग्लूकोस जैसे सरल शरकरा में तूटने से रोकता है यह भुजन के बाद रक्त शरकरा के स्तर को बहुत अधिक स्तर तक बढ़ने से रोकता है वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको य मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद